संगत करनी संत की क्या नुगरा से का नुगरा ले जावे नरक मैं संत मिला वेरा संगत करनी मिर मल संत री महारी है लिए संगत करनी मिर मल संत री महारी है लिए आवा गमन मिट जाय रे जनम मरन छुट जा अग मैं मर है लिए चंदन उग्यों हरी बाग मैं मर है लिए खुशी भाई बन रा यरे खुशी भाई बन रा आप सुगंद औरा में करे मारी है लिए रही रे सुगंदी छाबरे रही रे सुगंदी छाब बासू जो रे दर रे तू उंग्रे मर है लिए बासू जो रे डर रे दूंग्रे मर है लिए थरक रही वन रा यरे थरक रही वन रा आप बड़े ओरोंने बाल सीमर है लिए कपट गाठ घट मारे कपट गाठ घट मारे चंदन उग्यो हरिय बाग में खुशी भई बन रा है और बास उग्यो डर डूंग्रे थरक रही वन रा है जहां एक तरप चंदन के उगने से वन में चारों और खुशी और आनंद का महोल हो गया कि अपनी सीतल चाया के साथ साथ दिव्य शुगंद से पूरे वन को महकाएगा वही दूसरी और बास के उग्यों से वन में चारों और उदासी चागई कि एक दिन ये नुग्रा बास खुद जलेगा और पूरे वन को जला देगा और धीरे धीरे समय आगे बढ़ा जिसका डर था वही हुआ उसी वास के कारण जेंगल में आग लग गए लोलागी डावा डूंग रे मरिहेली लोलागी डावा डूंग रे मरिहेली मिल गई जाडों जाल रे मिल गई जाडों जाल और तो पंखेरू सब उड़े गया मरिहेली हंसलो बैठो डाल रे हंसलो बैठो डावा डावा जाडों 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 जाड चंदन हंस सूमुख बोल यो मारी हैली थे क्यूं जड़ो हंस राजरे में तो जड़ा बिन पाँ आँखियां महरी हैली में तो जड़ा बिन पाँखियां महरा हंसा जड़ा है पताला रे मारे लो लागी डावे डूंगरे मिल गई जालो जाल और तो पंखेरू सब उड़ गया और हंस लो बैठो डाव जंगल में चारो तरफ आग बड़ी भयंकर फैल गई सारे जीव जन्तू पसू पक्सी अपनी अपनी जान बचा कर भाग गए पर एक हंस आग की लप्टों को चीरता हुआ चंदन की डाली पर बैढ गए मृत्यू से बिना डरे भाव के साथ अपनी डाली से लिपता हुआ देख चंदन हंस से बोल पड़ा कहा हे हंस राज मेरी तो जड़े बड़ी पतालों में गहरी है इसलिए इस आग में जलने को विभश हूँ पर तुम्हें तो भगवाल ने पंक दिये हैं अपने इन पंकों का इस्तमाल कर और इस चंगल और आग को छोड़ कर अपनी जान बचा कर चला जा पर हंस आखों में आशू लेकर बोला हे चंडन तेरे फूल खाए तेरे पत्ते खाए तेरी डाली डाली खेले तेरी चाया में अपना जीवन बिदाया और आज इन आग की लप्टों को देखकर आज इस मृत्यू के भई से अगर मैं तुम्हें छोड़ कर चला जाओं तो मेरा प्रीम कैसे चंडन हंस सू मुख बोल यो मारी हेली थे क्यों जड़ो हंस राजरे थे क्यों जड़ो हंस राज में तो जड़ा बिन पाँ आखिया मारा हंसा जड़ा है पता आड़ा रे मारे फल खाया पान पिरो अलिया मारी हेली फल खाया पान पिरो अलिया मारा चंडन रम्या डालो डाल रे खेल्या डालो डा थे थे तो जड़ो में क्यों उबरा महर चंडन थे तो जड़ो में क्यों उबरा महरी हेली जीवनों है कितरा साल रे जीणों है कितरा साल फल खाया पान पिरो अलिया और रम्या डालो डाल थे तो जड़ो और में क्यों उबरा जीणों है कितरा साल हंस रोता हुआ चंडन से बोला है चंडन मेरे जीवन पर तेरे बड़े उपकार है और आज इस आग की लप्टों और इस संकट की घड़ी को देख कर मैं अगर तुझे छोड़ के चला जाओं तो मेरी मित्रता कैसी और मेरा प्रेम कैसा एक तरफ हंस और चन्दन का टूट प्रेम देख कर भगवान की आखों में आशु टपक पड़े और इस प्रेम के लिए भगवान ने उस चंगल में इतनी भयंकर बारिस कर दिए कि चारों तरफ खुशी का बाहूल हो गया और आग की लप्टे पी बुज गई साहेव कभीरदास जी ने कहा चंदन हंसरो प्रेम देखने मारी हेली दूधा पर शो में वरे कहे कभीर सा धर्मी दास ने मारी हेली कहे कभीर सा धर्मी दास ने मारी हेली मित नित नव लावे शरे संगत कराणी मिर्मल संत्री मारी हेली संगत कराणी मिर्मल संत्री मारी हेली आवा गमन मिट जायरे जनम मरन छुट जा